Roman Reigns versus Randy Orton हुआ कंफर्म। साथ ही साथ जानेंगे क्या कुछ हुआ है बड़ा आज मंडे नाइट रॉ के अंदर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव एंड आप देख रहे हैं WWE Hindi Gossips.
W H G.
आज की रॉ हो चुकी है खत्म और मेरे हिसाब से दोस्तों आज की रॉ काफी बढ़िया रही है। आज की रॉ दोस्तों काफी एवरेज थी, लेकिन इसके अंदर जो मैचेस रखे गए थे वो दोस्तों काफी बढ़िया थे और उन्होंने दोस्तों आज की मंडे नाइट रॉ को बेहतरीन किया है। शुरुआत की बात करूं तो गाइस आज की मंडे नाइट रॉ की शुरुआत हुई थी हमारे ड्रू मैकिंटायर की एंट्री के द्वारा। तो काफी सरप्राइज था मेरे लिए क्योंकि मैं सोच रहा था कि रैंडी ऑर्टन आएंगे ना ड्रू मैकिंटायर आए। रिंग के अंदर दोस्तों ड्रू मैकिंटायर ने आकर एक प्रोमो काटा, ये चीज बोले कि वो कोई भी एक्सक्यूज नहीं देने वाले हैं जो उनकी हेल इन अ सेल में हार हुई। इसके बाद दोस्तों ये चीज कहते हैं कि रैंडी ऑर्टन उस शाम बेहतर व्यक्ति था और वह श्योर करते हैं कि रैंडी से वो टाइटल छीनकर फिर से वापस लाएंगे। किसी भी दोस्तों थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है the Miz का। अब the Miz आ गए वहां और दोस्तों सिचुएशन और भी ज्यादा वर्स्ट होगी। क्या चीज देखने को मिलती है कि गाइस the Miz ये चीज कहते हैं कि प्रिय ड्रू मैकिंटायर तू काफी अच्छा खिलाड़ी रहा, तेरा रेन काफी अच्छा था, लेकिन एक बात जान ले, नेक्स्ट टाइम जब तू किसी को फेस कर रहा होगा तो तू मुझे फेस कर रहा होगा क्योंकि मैं रैंडी ऑर्टन के ऊपर करूंगा कैश इन। इसके बाद दोस्तों 2010 के कैश इन को याद दिलवाते हैं हमें। हमें क्या एंगल देखने को मिलता है कि वहां जो ड्रू मैकिंटायर है काफी परेशान हो जाते हैं और ग्लास को किस मार देते हैं वहां the Miz को। इसके बाद दोस्तों वो नहीं छोड़ते मॉरिसन को भी, दोनों की कर देते तगड़ी पिटाई और दोनों को वहां से भागना पड़ जाता है। तो ड्रू मैकिंटायर ने दोस्तों शुरुआत में ही खोल दिया था ताला। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ हुआ तो the Miz और मॉरिसन का ताला खुलने के बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों को देखने को मिली है वो था दोस्तों qualifier match between AJ Styles and Jeff Hardy. तो दोस्तों क्या चीज बताई गई कि आज Survivor Series के लिए एक टीम चुनी जाएगी और उसके लिए बहुत सारे जो क्वालिफायर्स है वो होंगे। तो ऐसे में दोस्तों मैच रखा गया था। मैच की बात करूं तो गाइस मुझे लग रहा था कि जेफ हार्डी इसके अंदर जीतेंगे, लेकिन एजे स्टाइल्स दोस्तों इसमें विजय रहे क्योंकि गाइस आप जानते हो फिनोमिनल है और फिनोमिनल फोरआर्म लगाकर ही दोस्तों उन्होंने जेफ हार्डी को इसके अंदर हराया। मैच के बाद दोस्तों हमें इससे बढ़िया थिंग देखने को मिल गई। हुआ क्या कि गाइस वहां से एजे तो निकल जाते हैं, साथ में उनके बॉडीगार्ड भी था वही दोस्तों सात फीट का, कि पीछे से दोस्तों हमला हो जाता है जेफ हार्डी के ऊपर। जेफ हार्डी की पीठ पर फूटता है गिटार, निकालते हैं दोस्तों अलायस। अलायस दोस्तों जेफ हार्डी को फिर से यहां परेशान किए। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ हुआ तो भाई इसके बाद हमें बैक स्टेज देखने को मिला आर ट्रुथ का इंटरव्यू। बेहद कम ऐसा होता है कि आर ट्रुथ का कोई इंटरव्यू सही से जाता है और ये सही से गया। इसके अंदर आर ट्रुथ ने ये चीज़ कही है कि उनके काफ़ी ज़्यादा चैलेंजर्स है, लेकिन वो सभी को हरा कर रहेंगे और वो अपना टाइटल लूज नहीं करने वाले कभी भी। इसके बाद दोस्तों जो अगली थिंग हम लोगों को देखने को मिली है वो था दोस्तों Akira Tozawa and Drew Gulak versus Lucha House Party. तो गाइस मैच की बात करूं तो टैग टीम मैच दोस्तों एक तरह की कंट्रोवर्सी में तब खत्म हुआ जब गाइस हमें ये चीज देखने को मिली कि आर ट्रुथ मैच के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं, वो आते हैं और उनकी पिन अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं अकीरा तोजावा रिंग साइड के ऊपर कि गाइस रेफरी घंटी बजाता ही नहीं है। रेफरी ने दोस्तों घंटी नहीं बजाई, वहाँ आर-ट्रुथ लिटरली एक दो रेसलर्स को मार के निकल गए और अंदर दोस्तों एंगल देखने को मिला है हम लोगों को कि गाइस जो ड्रू गुलक है उनकी पिन हो गई, डोराडो से रोलअप खा लिया और उनकी वहाँ पिन हो गई, जिसके तहत लूचा हाउस पार्टी इसमें विजय रही। मैच के बाद दोस्तों सारे के सारे जो रेसलर्स है ये आर-ट्रुथ के पीछे भाग खड़े हुए। तो एक फनी सेगमेंट तो था, लेकिन गाइस काफी कंट्रोवर्शियल भी था, क्योंकि ये कैसे हो सकता है कि अगर कोई रेसलर किसी सामान्य मैच में इन्वॉल्व हो भी और डिस्क्वालिफिकेशन ना भी हो। तो गाइस अजीब सी डब्ल्यू की बुकिंग थी। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ हुआ, तो इसके बाद जो अगली चीज हम लोगों को देखने को मिली है वो था दोस्तों ब्रे वाइट का फायरफ्लाई फन हाउस। तो ये भी दोस्तों किसी बड़ी थिंग से कम नहीं था आज की रॉ के अंदर। इसके अंदर दोस्तों जैसी वियर्ड थिंग्स हमने देखी है वैसे हम पहले भी देखे हैं, लेकिन इसके अंदर दोस्तों इस बारी थी हमारी Alexa bliss. चीज़ की बात करूं तो गाइस किस तरीके से चीज़ हुई, सबसे पहले हमें दिखाई देते हैं आपके ब्रे वाइट। ब्रे वाइट दोस्तों एक तरीके की पार्टी रखे हुए थे, वहां दोस्तों जितने भी पपेट्स थे पार्टी इंजॉय करे थे, हमें देखने को मिलती है। फिर वहां आती हुई Alexa bliss जो कि सभी के लिए चाय ला रखी थी। रैम्बलिंग रैबिट दोस्तों चाय पीते ही मर जाता है क्योंकि उसमें आर्सेनिक था जो कि एक तरीके का जहर है। और इसके बाद दोस्तों हमें चीज़ देखने को मिलती है गाइस कि जो आपके ब्रे वाइट है ये चीज़ बताते हैं, आज जो रैंडी ऑर्टन है वो अ मोमेंट ऑफ ब्लिस में अलेक्सा के साथ होंगे। इसके बाद दोस्तों जो रैम्बलिंग रैबिट है वो उठने की कोशिश करता है कि गाइस उसे टेनिस के द्वारा फिर से ब्रे वाइट मार गिराते हैं और फिर गुड बाय कह डालते हैं। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये काफी वियर्ड सा फायरफ्लाई फन हाउस था, लेकिन अलेक्सा जो है उनके बारे में हमें इससे अपडेट मिली है। अब अलेक्सा का भी दोस्तों एक अलग किरदार होने वाला है। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि ब्रे वाइट के दो किरदार रहते हैं, वैसे दोस्तों अलेक्सा के भी दो किरदार रहेंगे, एक अच्छे वाला और एक बुरे वाला। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ हुआ, तो इसके बाद जो अगली चीज हम लोगों ने देखी है वो था दोस्तों एडम पियर्स की नाया जैक्स एंड शेना बेजलर के साथ मीटिंग। तो बैक स्टेज दोस्तों ये दोनों रेसलर्स मिलती है एडम पियर्स से। एडम पियर्स को बताती है एक चिट्ठी देते हुए कि देखो हम Survivor Series की जो टीम है उसमें ऑलरेडी है और हमें क्वालिफायर्स की जरूरत नहीं है, और जो नाया वो कैप्टन होने वाली है और हम अपनी टीम खुद से चूज करेंगे। एडम पियर्स को टीम पसंद नहीं आती, जिसके बाद सेगमेंट हो जाता है खत्म। इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों ने देखी है वो था दोस्तों एक और qualifier between Elias and Keith Lee. तो कीथ ली बहुत बड़े सुपरस्टार है, साइज में काफी बड़े हैं, और अलायस की बात करूं तो वो भी कम नहीं है। मैच दोस्तों काफी अच्छा था। रिजल्ट की बात करूं, रिजल्ट दोस्तों हमें इस तरीके से आता हुआ नजर आया कि वहां जेफ हार्डी की धुनकार सुनाई दी अलायस को जब वो काफी अच्छी पकड़ बना चुके थे, जिससे वो जाते हैं डिस्ट्रैक्ट और कीथ ली उन्हें पावर बम मारकर हरा देते हैं। कीथ ली वहां से निकल जाते हैं और फिर वही एंगल देखने को मिलता है इस बारी अलग तरीके से कि गाइस अलायस की पीठ पर फूटता है गिटार, लेकिन बंदा था दोस्तों इस बारी जेफ हार्डी। जेफ हार्डी ने रॉ का बदला रॉ में ही ले लिया। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ हुआ, तो भाई इसके बाद जो अगली चीज हम लोगों ने देखी है दोस्तों वो था हर्ट बिजनेस का रिंग के अंदर आना। तो हर्ट बिजनेस रिंग के अंदर आ चुकी है, जहां दोस्तों बोल बच्चन चालू है। बॉबी लैशली और एमवीपी का वो चीज़ कह रहे हैं कि वो किसी से भी नहीं डरते। फिर दोस्तों वहाँ एंट्री हो जाती है रेट्रीब्यूशन की। हमें देखने को मिलता है इन दोनों टीम्स के मध्य एक eight man elimination match. Match की बात करूं, मैच काफी बढ़िया था, एक एक करके सुपरस्टार्स इसमें निकलते गए। अंत किस तरीके से आया कि मुस्तफ़ा अली अकेले बच गए अगेंस्ट शेल्टन बेंजामिन एंड दोस्तों अलेक्जेंडर के। तो वहां दोस्तों मुस्तफ़ा अली ने क्या किया कि चेयर का यूज कर दिया, जिसके चलते वो पूरे तरीके से मैच को हार गए। इसके बाद दोस्तों हर्ट बिजनेस अली के ऊपर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन अली वहां से भाग खड़े होते हैं। अली आज दोस्तों हमें बहुत डरपोक डब्ल्यू ने दिखाए हैं और मेरे हिसाब से दोस्तों एक तरीके से सूचक है कि गाइस जो रेट्रीब्यूशन है उनका पुश ऑफिशियली खत्म हो चुका है। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ देखने को मिला है, तो भाई इसके बाद जो अगली चीज हम लोगों ने देखी है वो था दोस्तों बैक स्टेज गार्जा का मैंडी को रोज देना। तो बैक स्टेज जो गार्जा है वो मैंडी को रोज दे रहे थे। मैंडी बता दी कि अभी भी ओटिस के साथ रिलेशनशिप में, जिसके बाद वहां जाती है आपकी शेना और नाया, जो कि दोस्तों एक तरीके का आप कह लीजिए इनविटेशन देती है अपनी टीम का उन दोनों को, और इस तरीके से सेगमेंट होता है खत्म। इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों ने देखी वो था दोस्तों Drew McIntyre versus the Miz. तो शुरुआती सेगमेंट के चलते मैच रखा गया था। मैच की बात करूं दोस्तों, मैच काफी बढ़िया रहा और इसके अंदर ड्रू मैकिंटायर क्लेमोर लगाकर विजय रहे। इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों ने देखी है वो था दोस्तों back stage the new day का सेगमेंट। तो ये काफी इंपॉर्टेंट सेगमेंट था। इसके अंदर दोस्तों हमें पता चला कि Survivor Series के अंदर कौन-कौन से मैचेस होने वाले हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यही चीज देखने को मिल गई कि the new day जो है वो स्ट्रीट प्रॉफिट्स के कपड़े पहनकर आ रखा है। That mean street profits बनाम the new day हमें Survivor Series का पहला मैच देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों वहां आस्का आ जाती है, आस्का उनके साथ मिक्स हो जाती है और फिर आस्का को बताया जाता है कि तुम फेस करोगी साशा बैंक्स को क्योंकि तुम दोनों भी चैंपियंस हो। इसके बाद दोस्तों बताया जाता है बिग डॉग Roman Reigns का मैच जो कि फेस करेंगे रैंडी ऑर्टन को, यूनिवर्सल चैंपियन को, डब्ल्यू चैंपियन को फेस करना होगा। इसके बाद दोस्तों वहां आ जाते हैं हमारे हर्ट बिजनेस वाले, जहां दोस्तों जो हमारे एमवीपी ये चीज बताते हैं कि लैशली जो है सेमी जेन को फेस करेगा, इसमें कोई भी बड़ी चीज नहीं है और हमें टैग टीम टाइटल्स के लिए अपॉर्चुनिटी चाहिए। आस्का ये चीज कहती है कि तुम कभी भी इनसे टाइटल नहीं जीत पाओगे क्योंकि the new day rocks. बात की जाए इसके बाद क्या कुछ देखने को मिला तो गाइस इसके बाद हमने महिलाओं का फैटल फोर वे मैच देखा। तो चार महिलाएं ऑलरेडी कंफर्म हो चुकी थी Survivor Series के लिए, पांचवी चुननी थी और ऐसे में दोस्तों मैच रखा गया था। एक तरफ थी लाना, उनके खिलाफ पेटन रॉयस, निकी क्रॉस और हमारी लेसी इवंस थी। मैच की बात करूं, मैच दोस्तों बहुत बढ़िया जा रहा था, जहां हमें ए एंगल देखने को मिला एंडिंग मोमेंट्स में कि गाइस जो लेसी इवंस है वो कॉर्नर पर खड़ी हुई है निकी के साथ, वहां दोस्तों पेटन दोनों को गिरा देती है, एक बड़ी सुप्लेक्स लगती है जिसका फायदा दोस्तों लाना उठा देती है, वो बाहर से अंदर आती है, पेटन को बाहर फेंकती है और पिन कर डालती है वहां निकी की, जिसके तहत वो बन जाती है fifth member of Women Survivor Series team. इसके बाद दोस्तों क्या एंगल देखने को मिलता है कि नाया जैक्स गले लगाती है लाना को, उसके बाद उनके चेहरे के एक्सप्रेशन हो जाते हैं चेंज। टेबल पर तो दोस्तों सारा सामान हटाया जाता है और फिर से दोस्तों लगती है समोअन ड्रॉप लाना को। ये छठी बार ऐसा हुआ, नाया जैक्स ने लाना को यहाँ तोड़ दिया। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ हुआ, तो इसके बाद हमें देखने को मिले हैं फिर से मुस्तफ़ा अली बैक स्टेज, जो कि एक प्रोमो कार्टर थे। अली का कहना यह था कि देखो फेलियर चाहे जो भी हो, रेट्रीब्यूशन रुकने वाली नहीं है। तो काफ़ी अजीब से दोस्तों अली यहाँ रिएक्ट कर रहे हैं। एक तरफ तो उनकी टीम काफ़ी ज़्यादा पिट रही है, दूसरी तरफ दोस्तों ये चीज़ कह रहे हैं कि उन्हें फेलियर से प्रभाव नहीं पड़ता है। बेसिकली दोस्तों रेट्रीब्यूशन का पुश खत्म हो चुका है और अली दोस्तों एक डरपोक हील के रूप में आज उभरे हैं। बात की जाए इसके बाद क्या कुछ देखने को मिला, तो इसके बाद हमें जो अगला मैच देखने को मिला वो नाइट का सबसे बेहतरीन मैच था, वो था दोस्तों हमारे शेमस और मैट रिडल का मैच। तो गाइस क्या ही मैच डब्ल्यू वालों ने ये बनाया था। इस मैच की दोस्तों जितनी तारीफ करूं उतनी ही कम। इसके अंदर दोस्तों शेमस का रियल पोटेंशियल हमने देखा है। मैच की बात करूं काफ़ी स्लो शुरू होता है, लेकिन उसके बाद जैसे जैसे इसने पेस पकड़ा ऐसा लगा कि कोई भी रेसलर हारने को तैयार नहीं है। लेकिन इवेंचुअली दोस्तों मैट रिडल खा जाते हैं ब्रो किक एंडिंग मोमेंट्स में और शेमस इसमें विजय रहते हैं। ये भी दोस्तों एक क्वालिफायर था और यहाँ शेमस हो चुके हैं क्वालिफायर बताया जाता है। बात की जाए दोस्तों अब main event of the evening की, तो इसके ठीक बाद हमने देखा main event of the evening जो कि था दोस्तों हमारे रैंडी ऑर्टन का, जो कि आ रखे थे अ मोमेंट ऑफ ब्लिस के ऊपर। तो Alexa bliss आ चुकी है, रैंडी को बुलाती है, रैंडी आते हैं। अलेक्सा सवाल ये करती है कि आप चौदहवीं बार चैंपियन बन चुके हैं, क्या आप सरप्राइज फील कर रहे हो? इस पर रैंडी कहते हैं कि उन्हें कोई भी सरप्राइज नहीं है, उन्हें खुद के ऊपर भरोसा था। इसके बाद दोस्तों अलेक्सा कहती है कि लास्ट नाइट वाकई में तुमने और ड्रू मैकेंटायर ने आग लगा दी घर में, जिससे दोस्तों रैंडी को याद आ जाता है वो पल जो कि आज से कुछ समय पहले हमने देखा था, यानी कि दोस्तों आज से कुछ साल पहले हमने देखा था, जहां दोस्तों जो रैंडी और ब्रे वायट के घर को आग लगा दिए थे। रैंडी समझ जाते हैं और कहते हैं कि बता फींड कहाँ है। इसके बाद दोस्तों थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है ड्रू का। ड्रू आते सार भिड़ने लग जाते हैं वहां रैंडी से, दोनों लड़ते हैं लड़ते हैं कि गाइस वहां फिर हो जाती है लाइट्स फिर से ब्लैक, यानी कि लाइट्स हो जाती है ऑफ, और हमें देखने को मिलते हैं फींड जो कि दोस्तों रैंडी ऑर्टन के साथ में, यानी कि उनके पीछे खड़े हुए थे। रैंडी ऑर्टन रैंप के ऊपर चले गए थे और पीछे जैसे ही खड़े हुए तो दोस्तों हमें एंगल देखने को मिला कि रैंडी ऑर्टन ने भांप लिया और वो रिंग में चल गए फिर से, जहां ड्रू मैकिंटायर ने उनकी पिटाई कर दी। और इस तरीके से दोस्तों मंडे नाइट रॉ गई है ऑफ एयर, दोनों भिड़ते ही रहे और भिड़ते ही रहे। तो यहाँ दोस्तों डब्ल्यू वाले ये चीज़ बता चुके हैं कि सर्वाइवर सीरीज में जो रैंडी है उनके ओपोनेंट रोमन रेंस रहेंगे, क्योंकि ब्रांड सुप्रीमेसी की फाइट है। लेकिन गाइज अब जो फाइट मुझे बनते हुए नजर आ रही है वो है दोस्तों Fiend versus Randy Orton versus Drew McIntyre. हाँ ये चीज़ भी हो सकती है कि फींड थोड़ा इंतजार कर ले। अब देखना होगा ये कि आगे जाकर किसका किसके खिलाफ मैच होता है। आज की रॉ दोस्तों बहुत बढ़िया लगी आपको। दोस्तों ये रॉ कैसी लगी है कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो के अंत से पहले दोस्तों थैंक्स फॉर मेंबर्स, आज तक इतना ही, धन्यवाद, शुभ खैर।